मिलस्कार वड़ दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और लज़र डाल दे है आज की प्रमुख खबरों पर कॉली ने धोनी की कप्तानी पर उठाये सवाल बांगलादेश में वंडे सिरिस गवाने के बाद तीसरे वंडे में सितोतरन से जीत दर्श करके भारतिय क्रिकेटरों ने थोड़ी इज़त तो बचा ली लेकिन ड्रेसिंग रूम की गुडबाजी अब सामने निकल कर आ रही है बैसे पहले कि टीवी इंटर्व्यू में विराट कॉली ने कहां कि हम फैसले लेने में असमंजस में नजर आ रहे हैं और मैदान पर यह दिखाई भी दे रहा है कॉली ने कहां कि मुझे यहां खुद कहने की जरूरत नहीं क्रिकेट देखने बाले और प्रशन सक यहां देख सकते हैं कि हम खुल कर नहीं खेल पा रहे हैं पहले दो मेच में हमारा वीजन साफ नहीं था और हम खुल कर नहीं खेल सकें इसे पहले सुरेश रहना ने पत्रकारों के सामने कहां कि आप धोनी का अपमान नहीं कर सकते हैं एक सीरिस की हार उन्हें खराब कप्तान साबित महीं कर सकती हैं कॉंग्रेस हेजारी के लिलीत मोधी के लिए वसुंधरा राजे की गवाही के दस्तावेज राजस्थान की मुक्यमंतरी वसुंदरा राजे का इस्तिफा मांगते हुए कॉंग्रेस ने उनके खिलाफ हमला तेज किया और उन पर ललित मोधी विवाद में बार बार जूट बोलने का आरोप लगाया कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता जैराम रमेश ने कहां कि परदे उड़ गया है और राजस खुल गया है राजे के हस्ताक्षर से 18 अगस 2011 को ब्रेटिस सरकार के सामने ललित मोधी के आवरजन मामले का समर्थन करने वाला दस्तावेद सामने आ गया है जैराम रमेश ने कहां कि भाज़पा हमेशा से कहती रही है कि अगर उनके हस्ताक्षर से जारी कापजाद पेश किये जाए तो वे दोशी है किसी सबूत की जरूरत नहीं है बसुंधरा राजे पूरी तरव बेनकाब हो गई है रमेश ने का कि कॉंग्रेस तबकाल उनके इस्तिफे की मांग करती है विदेश मंतरी सूशमा स्वराज और मानव संसाधन विकास मंतरी स्मूती इडानी के भी इस्तिफे होने चाहिए प्रधान मंतरी मोदी की और निशाना साथते हुए जैराम रमेश ने कहा कि प्रधान मंतरी जानते हैं कि उनके लिए तीन मंतरियों के इस्तिफे मांगना मुश्किल होगा गुजरात में बारिश का कार 51 की मौत मांसून देशवर में छा गया है दक्षिनी राज्यों के बाद मद्ध भारत होते हुए मांसून अब उत्तर भारत के राज्यों में भी पहुच चुका है गुजरात में मांसून जान लेवा बन गया है और भारी बारिश बार की चपेट में आने से अब तक 51 लोगों की मौत हो चुकी है गुजरात में बंगलवार गुधवार को हुई तेज बारिश, तूफान और जल जमाओ के कारण आम जन जीवन प्रभावित हुआ अकेले अम्ब्रेली जीले में 36 लोगों की मौत हो गई बौसम विबाग ने गुरुवार को गुजरात में चक्रवाती तूफान की चेतावनी भी दी है जमु कश्मीर में भारी बारिश से बार जिसे हालात बन गए है कश्मीर के कई इलाकों में जेलम नदी खत्रे की निशान के उपर बह रही है